चोर चोरी सुनना आम हो गया है लेकिन इतना आम भी नहीं हुआ है कि चोर पुल ही चुरा ले जिसके बाद लक्टकिया चोर बड़ा दर्द में है सर्म से चुलू भर पानी धून रहा है कि मिल जाये तो चोरी छुटे 150 सुराने वाले चोर भी मूँ चुपाने के जगा खोज रहे है मार्केट में 1000 किलो वाला नया चोर जो आ गया गजबे खेला है बिहार का या लोहे का पुल ही चोरी हो जाता है हाँ लोहे का ही पुल कोई प्लास्टी का नहीं जब आप देखेंगे तो खुद को हसने से भी नहीं रोप पाएंगे बिहार के रोतास में ऐसी ही चोरी हुई है जा लोगों की मौझूदगी में 4000 किलो का पुल ही गायब कर देता है 50 साल पुराना पुल चंद मिन्टों में चोर उड़ा ले जाते है गलत फ्यमी नहीं पुल प्लास्टी का नहीं लोहे का था लोहे का वो भी कोई नया नवेला नहीं 50 साल पुराना 1000 किलो का लोहे का पुल संयोग देखिए ये आदर्स ग्राम है जांकि चोरी चोरों के लिए आदर्स बन गई है नासरी गच प्रखट के आदर्स ग्राम अम्यावर में चोरों ने 60 फिट लंबा पुल चुरा लिया ये पुल आधे दर्जन गाउं को जोडता है हाँ भले इसे अब रिटायर्ट घोसित कर दिया गया था चुकि इसके बगल में एक नया पुल सीना तान के खड़ा हो गया है लोगों की नजर ने पुल को किनारा क्या दिखाया चोर पहुँच गए मूठ आए रिटायर्ट पुल पर चोर बोरिया बिस्तर सब लेकर आए और सरकारी अपसर वाला रुटबा भी साथ लाए एक सरकारी अपसर आए भला फिर जनता काहे कुछ बोले जिसके बाद क्या था ससराम चिले के साथ फुट के पुल को खोल कर सरकारी अपसर अपने बटूए में ले गए अरे माप कीजिए ट्रक में लोट कर ले गए बाकि सब मूध आकते रगे रोतास में 100 फिट लंबे ये एतियासिक पुल अब एतियासिक चोरी में बदल गया जिसके बाद अस्थानी लोगों ने इसमें विभागीय मिली भागत बता दिया लेकिन विभाग ने कहा हम कुछ नहीं जानते इस बारे में यानि जो जानते हैं कि क्या हुआ है वो जनता और चोर है पतादे बिहार के साजाराम जिले में खुद को सरकारी अपसर बताने वाले कुछ लोग 60 फिट लंबे इस बात का पुल खोल कर ले गए पुलिस ने सनिवार को बताय कि 500 टन वजनी इस पुल का निर्मार क्या आप 10-20 हजार रुपए महिना अपने घर पर रहकर कमाना चाते हैं तो खोले मिनी बैंक अपने एरिया के लोगों को दे बैंकिंग सर्विस सभी बैंकों का आधार कार्ट से निकासी सभी कम्पनियों के मोबाइल डी टी एच रिचार्श पैन कार्ट जैसे अने को सर्विस के लिए कॉल करें डबल सेवन चो सिक्स डबल जीरो सिक्स फाइफ सिक्स फाइफ पर लोहे का पूल था हमारे गाउं से वो चोरी हुए और पूल कप कटा कैसे खाटा कौन कटा मुझे इसका कुछ जनकारी नहीं है मैं पूर्म प्रतनी दी मुख्या प्रतनी दी रह चुका हूं और मेरे रिजन में कोई आवेदन नहीं दिये गया है पूल को आने के लिए और सब्सक्राइब के बारे में मुझे कुछ जनकारी है मैं सब्सक्राइब करता हूं कि इसका उच्छी जाच कर करणूनी करवाई कि बता दें कि साल 1986 में